नमस्ते बच्चों, आपका Mission Shikshan Samvaad द्वारा संचालित science की ऑनलाइन क्लास में स्वागत है। डियर चिल्ड्रन, आज की science class 6th में हम लोग चैप्टर सेपरेशन ऑफ Substances यानी कि पदार्थों का पृथक्करण की स्टडी करेंगे। Topic is pure substance and mixture, अर्थात शुद्ध पदार्थ और मिश्रण। बच्चों, पदार्थ की प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा हुआ है कि पदार्थ की मूलभूत इकाई परमाणु यानी कि एटम्स होती है और एटम से ही मिलकर मॉलिक्यूल्स बनते हैं। तो प्योर सब्सटेंस में आप अपने आसपास बहुत सारे सब्सटेंसेस देखते हैं, जैसे कि पानी, नमक, ऑक्सीजन। इसमें से ऑक्सीजन गैस जो है हमारी प्राणदायिनी वायु है, यानी कि जीवनदायिनी गैस है। इन्हीं में से ऐसे सब्सटेंस जो कि केवल एक ही प्रकार के एटम्स यानी कि परमाणुओं से निश्चित अनुपात में मिलकर बने होते हैं, प्योर सब्सटेंस कहलाते हैं। जैसे O2 oxygen, Fe iron, N2 nitrogen, gold. Pure substance दो प्रकार के होते हैं, एलिमेंट और कंपाउंड। एलिमेंट यानी कि तत्व। एलिमेंट ऐसे एटम से मिलकर बनते हैं जिनमें सेम एटम्स एक निश्चित अनुपात में होते हैं। जैसे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का एक एटम मिलकर ऑक्सीजन के, जब ऑक्सीजन के दो एटम मिलते हैं तो ऑक्सीजन गैस यानी कि ऑक्सीजन की एक एलिमेंट बनता है। कंपाउंड को हिंदी में हम क्या कहते हैं? यौगिक। कंपाउंड में दो या दो से अधिक एलिमेंट्स जब एक फिक्स्ड रेशियो में मिलते हैं तो एक यौगिक बनाते हैं। जैसे कि पानी। अब पानी का आपको पता होगा कि वाटर का जो हमारा केमिकल फॉर्मूला है वो क्या है? एच टू ओ। यहाँ हाइड्रोजन का एक एटम ऑक्सीजन के दो एटम्स के साथ में मिलकर एच टू ओ यानी कि वाटर कंपाउंड बनाता है, जिसे हम पानी कहते हैं। नेक्स्ट is mixture. बच्चों, गर्मी के मौसम में आपने ठंडी ठंडी शिकंजी या नींबू का मीठा शरबत पिया होगा। क्या आपने कभी शरबत बनाते हुए अपनी माँ को देखा है? आप सोचिए और अपनी कॉपी पे लिखिए कि मीठा नींबू का शरबत बनाने में क्या-क्या पड़ता है। बच्चों, मीठा शरबत बनाने में पानी यानी कि वाटर, चीनी, शुगर और हम लेमन जूस डालते हैं यानी कि नींबू का रस डालते हैं। और डालने के बाद उसे मिक्स करते हैं। जैसे चीनी पानी में घुल जाती है वैसे ही हमारा शरबत तैयार हो जाता है। मीठा शरबत एक प्रकार का मिश्रण है जिसमें पानी के अतिरिक्त शुगर, लेमन जूस मिक्स है। So mixture is a substance that contains two or more different substances mixed together. The different types of substances present in a mixture are called its components or constituents. यानी कि मिश्रण दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बने होते हैं। मिश्रण में मिश्रित अवयवों के सभी गुण पाए जाते हैं, जैसे नींबू के शरबत में चीनी की मिठास तथा नींबू के खट्टेपन का स्वाद होता है। आप अपनी कॉपी पर चाय और खिचड़ी इनको बनाने में क्या-क्या पड़ता है इसके बारे में लिखिएगा, इसमें क्या-क्या मिक्स होता है। mixture दो प्रकार के होते हैं, होमोजीनियस mixture यानी कि समांगी मिश्रण और हेट्रोजीनियस mixture यानी कि विषमांगी मिश्रण। होमोजीनियस mixture में यानी कि हम जो पदार्थ मिक्स करते हैं वो मिक्स होने के बाद नहीं दिखाई देते हैं। जैसे पानी में चीनी घोलने पर चीनी नहीं दिखाई देगी, बट शुगर की प्रॉपर्टी यानी कि उसकी मिठास रह जाती है। इस प्रकार का mixture होमोजीनियस mixture होता है। होमो का अर्थ समान यानी कि बराबर होता है। ऐसे mixture में कंपोनेंट्स यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड यानी कि समान रूप से वितरित होते हैं, जैसे कि चाय और coffee. Next is heterogeneous mixture. जब दो ऐसे पदार्थों को मिक्स किया जाता है, जैसे पानी में बालू यानी कि वाटर और सैंड का mixture, जिसमें हम मिक्स किए गए पदार्थों को अलग-अलग कर सकते हैं, हेट्रोजीनियस mixture कहलाते हैं। हेट्रो का अर्थ असमान होता है। It means ऐसे mixture में कंपोनेंट्स यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होते हैं। आइए अब आप सब एक mixture रिलेटेड एक्टिविटी करेंगे। थिंक एंड आंसर, सोचिए और आंसर कॉपी पर लिखिएगा। Classify the following as homogeneous and heterogeneous mixture. आपको समांगी और विषमांगी मिश्रण अलग-अलग करने हैं। Ink, milk, sand and water, fruit cake, khichdi. तो बच्चों आप सभी को वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। यदि आज की क्लास से रिलेटेड कोई भी डाउट्स हैं तो पूछिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास वीडियो में। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।